Nai Subah के YouTube channel को विजिट करने का शुक्रिया। मज़ीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा YouTube channel या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naisubah.org naisubah.org।
अस्सलाम वालेकुम। नई सुबह इंडिपेंडेंट लिविंग प्रोग्राम की ब्यूटी टिप्स के साथ मैं हूं नादिया। हम सब जानते हैं हमारे बाल प्रोटीन से मिलकर बने होते हैं और जब भी हम अपनी hair care रूटीन में प्रोटीन मास्क का इस्तेमाल करते हैं तो सम टाइम बहुत अच्छे रिजल्ट्स अचीव होते हैं, लेकिन कुछ लोगों को अपने मतलूबा रिजल्ट्स नहीं मिलते और बाल डल, फ्रिजी और बिल्कुल तिनकों की तरह मालूम होने लगते हैं। इसका रीज़न ये है कि प्रोटीन मास्क का इस्तेमाल अगर हम अपने बालों की porosity के मुताबिक करेंगे तो अच्छे और बेस्ट रिजल्ट्स अचीव कर सकेंगे। अपनी hair porosity को हम एक सिंपल से स्टेप से जान सकते हैं। एक मग में पानी लें और इसमें अपने बालों का थोड़ा सा पोर्शन डिप करें। अगर आपके बाल पानी की सरफेस पर ही तैरते रहें, it means आपके बाल लो porosity के हैं और प्रोटीन मास्क आपको महीने में सिर्फ एक बार इस्तेमाल करना चाहिए ताकि आपको अच्छे रिजल्ट्स मिल सकें। और अगर आप ज़्यादा प्रोटीन मास्क का इस्तेमाल करेंगे तो आपके बाल ड्राई, डल और डैमेज होना स्टार्ट हो जाएंगे। नंबर 2, और अगर आपके बाल पानी में दरमियान में तैरते रहें, it means आपके बालों की porosity मीडियम है और आपको महीने में मैक्सिमम 2 बार प्रोटीन मास्क इस्तेमाल करना चाहिए। Last but not the least, अगर आपके बाल पानी में बिल्कुल बॉटम में जाकर बैठ जाएं, it means आपके बालों की porosity हाई है और आप वीक में 1 से 2 बार प्रोटीन मास्क का इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी लो hair porosity के लिए protein mask once a month, medium porosity के लिए ट्वाइस अ मंथ और हाई porosity के लिए once a week protein mask इस्तेमाल किया जा सकता है। सो अपने बालों की टाइप यानी ड्राई, ऑयली और कॉम्बिनेशन, इसके बारे में जानने के साथ साथ अपनी hair porosity के बारे में भी ज़रूर जानें ताकि आप जब भी प्रोटीन मास्क का इस्तेमाल करें तो best of the results achieve कर सकें। ये तो थी बालों की सिंपल सी hair care technique. Till next time, अल्लाह निगहबान।
ये मालूमाती मवाद नई सुबह की जानिब से पेश किया गया। अपनी आरा के इजहार के लिए कमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिए गए राब्ते के ज़राए इस्तेमाल कीजिए।